Hello everyone, welcome back. देखिए, आज बात करेंगे टेस्ट नंबर फोर्टीन चौदह की इलाहाबाद हाई कोर्ट ARO के लिए। और टेस्ट होगा सामान्य विज्ञान से, आठ दस प्रश्न आते हैं, उसके अंदर एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक जो जीव विज्ञान है उससे प्रश्न होंगे और सारे के सारे प्रश्न इम्पोर्टेंट होंगे। पचास के पचास प्रश्न हैं। चलिए, जितने भी स्टूडेंट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर कर उससे जुड़ जाइए, घंटी का बटन ज़रूर दबा देना ताकि अगले टेस्ट की नोटिफिकेशन आपको सही समय पर आपके यूट्यूब के ऐप बॉक्स में मिल जाए। ये है यूट्यूब चैनल का लिंक, ऊपर फेसबुक पेज का लोगो दिख रहा होगा, वहाँ पर उसको जाइए, फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करना, अपनी जो भी क्वेरी है नीचे कमेंट में वीडियो में बता देना कमेंट करके। दो से तीन सेकंड का टाइम दूंगा एक प्रश्न पढ़ने के बाद अपना टिक कर लेना। वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में लिखना किसके कितने सही हैं। पैंतीस से ऊपर सही करोगे तैयारी अच्छी है। चलिए ज़्यादा ना समय गवाते हुए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न, किसकी मौजूदगी के कारण शरीर में रक्त नहीं जमता? Haemoglobin, plasma, fibrin, heparin. बताइए सही आंसर क्या होगा? तो करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा हेपेरिन की मौजूदगी के कारण शरीर में रक्त नहीं जमता या रक्त का थक्का नहीं जमता। कुछ हेपेरिन जो होता है, जोक लीच का नाम सुना होगा, जैसे जो तालाबों में पाई जाती है, तो तालाब में यदि मानव नीचे घुसता है उसमें तो वहाँ उस पर जोक लग जाती है और जोक जो है वो जो मनुष्य की बॉडी में हेपेरिन नामक ये निकाल देता है, तो उससे क्या होता है, जो रक्त बहता रहता है। अगर जोक को हटा दिया जाए तो उसके बाद ब्लड क्लॉटिंग रुक जाती है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए एक शब्द आता है डायलिसिस विज्ञान की भाषा में, जिसको हिंदी में बोलते हैं अपोहन, किससे संबंधित है? फेफड़े, वृक्क, हृदय या यकृत? बताइए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका वृक्क से संबंधित है डायलिसिस या अपोहन, यानी किडनी से संबंधित है। चेचक के टीके की खोज किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, फ्लेमिंग कहाँ से आ गया? अरस्तु नहीं है, मेंडल नहीं है, करेक्ट आंसर हो जाएगा एडवर्ड जेनर। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके की खोज की थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्लेग किसके कारण फैलता है? प्लेग एक जीवाणु जनित रोग है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। डेंगू किसके कारण होता है? डेंगू, डेंगू बुखार किसके कारण होता है? यह होता है विषाणु वायरस के कारण। प्रोटोजोआ मारकर गलत मत कर देना। मलेरिया होता है प्रोटोजोआ के कारण। पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है? देखिए जो पीलिया होता है वो लीवर संक्रमण के कारण होता है, यकृत में संक्रमण हो जाता है तो पीलिया बीमारी हो जाती है। मस्तिष्क नहीं होगा, गुर्दा नहीं होगा, प्लीहा नहीं होगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए, निम्नलिखित को सुमेलित करना है। किन किन को? इनको सुमेलित करना है। फिलोसफी जूलॉजिक किसने लिखी है? लैमार्क ने लिखी है। उपार्जित लक्षणों की वंशागति किसकी है? ये भी लैमार्क की है। अनुवांशिकी के नियम किसने दिए हैं? अनुवांशिकता के नियम ये मेंडल ने दिए हैं। और नेचुरल हिस्ट्री या प्राकृतिक वर्ण जिसको बोलते हैं, ये डार्विन का सिद्धांत है। एक बार फिर से मिलवा देता हूँ। फिलोसफी जूलॉजिक लैमार्क ने लिखी है। उपार्जित लक्षणों की वंशागति भी लैमार्क। अनुवांशिकता के नियम मेंडल ने दिए हैं, मटर पर प्रयोग किए थे इन्होंने। नेचुरल सिलेक्शन या जिसको बोला जाता है प्राकृतिक वर्ण, ये डार्विन का सिद्धांत है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए आगे देखते हैं, किसी भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। देखिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम पूछ रहा है। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? Ascorbic acid, tartaric acid, nitric acid, citric acid. बताइए, दो से तीन सेकंड का टाइम है आपके पास। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम। देखिए, सारे के सारे विटामिन के रासायनिक नाम को पता होने चाहिए। ए बी सी डी इनके तो पता ही होने चाहिए। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एस्कॉर्बिक एसिड, सबसे ज़्यादा पाया जाता है आंवले में, विटामिन सी। अगला प्रश्न, एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब, ये देखिए सामान्य से प्रश्न है, सबको पता होने चाहिए। 80 से 120 एम एम ऑफ एच जी होता है। इंपॉर्टेंट है ये, इंपॉर्टेंट। चलिए अगला देखते हैं। आयोडीन की कमी से, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? हैजा तो दूषित खाना या पानी से होता है। बताइए, आयोडीन की कमी से घेंगा हो जाता है, पोलियो विषाणु से होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? रेनिन, टाइलिन, टेनिन या रेजिन? बताइए, लार लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा टाइलिन पाया जाता है लार में। म्यूसिन और टाइलिन लार में पाए जाने वाले एंजाइम हैं। गुणसूत्रों की संख्या बतानी है कितनी है मनुष्य में, सबको पता होना चाहिए। छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं मनुष्य में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। युग्मों को सुमेलित करना है, निम्नलिखित युग्मों को सुमेलित करना है। देखिए, vitamin A, vitamin B one, vitamin C, vitamin D, यहाँ ये विटामिन कुछ दिए हैं और ये इनसे होने वाले रोग हैं, इनकी कमी से होने वाले रोग। तो विटामिन ए की कमी से रतौंधी होता है, इसका मिलान तो सही है पहले से ही। विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी होता है, इसका भी मिलान सही है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन डी की कमी से सूखा होता है। तो ये पहले से ही सारे के सारे मिलान सही हैं, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए। अगला प्रश्न क्या कहता है, किसे मानव शरीर का रक्त बैंक, रक्त बैंक कहा जाता है किसको? इनमें से किसको मानव शरीर का रक्त बैंक कहा जाता है? ये कहा जाता है स्प्लीन या प्लीहा को। नेक्स्ट प्रश्न है, किसे आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है? ये आरबीसी का कब्रिस्तान किसको कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एसएससी में भी पूछा जा चुका है। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का तो पालतू है, यह है स्प्लीन या प्लीहा। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, स्प्लीन या प्लीहा को आरबीसी रेड ब्लड कॉर्पल्स का कब्रिस्तान कहा जाता है।
गुर्दे की कार्यात्मक इकाई बतानी है। गुर्दे की कार्यात्मक इकाई होती है नेफ्रॉन। पास्कल जूल तो फिजिक्स के टर्म है। इस तरह से काटना सीख जाइए, प्रश्न को आंसर निकल जाएगा। आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? ये होता है 120 दिन। ऑप्शन में कहाँ है? 120 दिन होता है आरबीसी का जीवन काल। अगला, सबसे लंबी हड्डी बतानी है किसमें? मानव शरीर में। आपके शरीर में या हमारे शरीर में सबसे लंबी जो हड्डी है वो है फीमर। कहाँ की होती है? जांघ की। सबसे छोटी होती है स्टेप्स, कहाँ की होती है? कान की। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन्स है? बताइए कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन्स है? देखिए जो साइटोकाइनिन है ये तो पौधों में पाया जाता है। टेस्टोस्टेरोन पुरुष का हार्मोन्स है। इंसुलिन अग्नाशय पेट में पाया जाता है। ये एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन जो हैं वो स्त्रीलिंग हार्मोन्स होते हैं। ध्यान से याद कर लीजिए। कौन सा समूह सर्वदाता कहलाता है? बहुत इजी है और वेरी इंपॉर्टेंट है। सर्वदाता और इसके विपरीत होता है सर्वग्राही। तो ओ ब्लड ग्रुप को सर्वदाता कहा जाता है क्योंकि किसी को भी दिया जा सकता है। ए भी यहाँ सर्वग्राही है क्योंकि किसी का भी ले सकता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। देखिए आ गया अगला प्रश्न, सर्वग्राही आ गया इस बार। कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही है? तो ए भी यहाँ सर्वग्राही है, ओ सर्वदाता है। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमाने में सहायक है? तो ये हो जाएगा विटामिन के। विटामिन के जो है रक्त का थक्का जमाने में सहायक विटामिन है। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं। रक्त समूह की खोज किसने की थी? बताइए किसने की थी? डार्विन गलत है, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग फिजिक्स का टर्म है, न्यूटन भी फिजिक्स का है, विलियम हार्वे ने की थी रक्त समूह की खोज। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है और यूपी पीसीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से तो वेरी इंपॉर्टेंट है। देखिए कुछ विटामिन है A B C D E के, ये इनमें से कुछ जल में घुलनशील हैं, कुछ वसा में घुलनशील हैं। देखिए जो बी सी है, बी सी वो जल में घुलनशील विटामिन है, ए डी ई और जो बचा के वो वसा में घुलनशील विटामिन है, याद रखना। यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा बी सी क्योंकि पूछा है जल में घुलनशील। नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट प्रश्न आ गया, अब कौन से विटामिन वसा में घुलनशील हैं? तो देखिए बी सी जल में हो गए, यहाँ सी जल में ये भी कट जाएगा, यहाँ बी सी जल में ये भी कट जाएगा, तो ए डी ई के वसा में घुलनशील, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। अगला प्रश्न, मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? हमारे हृदय में कितने कक्ष होते हैं? चार कक्ष होते हैं, याद रखना। कौन सा हार्मोन्स, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, उड़ो या लड़ो, उड़ो या लड़ो कहलाता है, ये कहलाता है एड्रेनिल, एड्रीनेलिन हार्मोन्स, ये नेलिन है, एड्रीनेलिन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना। साइटोकाइनिन पौधों में पाया जाता है। एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन महिलाओं का है। अगला प्रश्न, सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? कौन सी है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि? ये है लीवर या यकृत जो है वो सबसे बड़ी ग्रंथि है। और सबसे छोटी ग्रंथि पूछे तो वो पिट्यूटरी ग्रंथि है। कहाँ पाई जाती है? मस्तिष्क के अधर तल पर। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है? उसी ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि के नाम से जाना जाता है तो जो मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है और जिसका नाम है पिट्यूटरी ग्रंथि है, जिसको बोला जाता है पीयूष ग्रंथि। कहाँ पाई जाती है? मस्तिष्क में अधर तल पर। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, मानव में कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? बहुत इजी है, 206 हड्डियाँ होती हैं, थर्ड क्लास से पढ़ते आ रहे होंगे। फलों का मीठा स्वाद किसके कारण होता है? एक शर्करा पाई जाती है फल में जिसके कारण फलों का स्वाद मीठा होता है, उसका नाम है फ्रक्टोज। इस तरह से याद कर लीजिए, फलों का फा पकड़िए, फ्रक्टोज का फा पकड़िए, तो फलों का मीठा स्वाद किसके कारण? फ्रक्टोज के कारण। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, मानव में ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? बताइए किसके द्वारा होता है मानव में ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण? इसका आंसर हो जाएगा सेरिब्रम। सेरिब्रम के कारण मानव में ऐच्छिक क्रियाओं का नियंत्रण होता है। ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न, शरीर का तापक्रम कहाँ नियंत्रित होता है? देखिए शरीर का जो तापक्रम नियंत्रित होता है वो हाइपोथैलेमस के द्वारा नियंत्रित होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? बताइए किसके द्वारा होता है अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण? देखिए कोशिका मुंह के द्वारा तो होता नहीं है, गुदा द्वार के द्वारा भी नहीं होता, सीलिया के द्वारा भी नहीं होता, कूटपाद के द्वारा भोजन का अंतर्ग्रहण होता है किसमें? अमीबा में। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है? देखिए अभी पहले भी प्रश्न आ चुका है, लार में पाए जाते हैं म्यूसिन और टाइलिन। कहीं है टाइलिन? ये है, कहीं है म्यूसिन, पेप्सिन नहीं, ट्रिप्सिन नहीं, इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, म्यूसिन टाइलिन लार में पाए जाने वाले एंजाइम है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका किसका उपयोग करती है? बताइए किसका करती है ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका? देखिए अमीनो अम्ल का नहीं करती, वसा अम्ल का नहीं करती, सुक्रोज का करती है कोशिका ऊर्जा उत्पादन के लिए। चलिए आगे देखते हैं, किस अभिक्रिया द्वारा पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिका में पहुंचता है? बताइए किस क्रिया के द्वारा पहुंचता है?
देखिए प्रकाश संश्लेषण में तो ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं पौधे, विसरण इसका सही उत्तर हो जाएगा। विसरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें पौधों में ऑक्सीजन बाहरी वातावरण से कोशिकाओं में पहुंचता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? बताइए क्या होती है? देखिए श्वसन की जो अभिक्रिया होती है उसमें खाद्य पदार्थों की जो परिणति होती है वो विघटन होती है। सी इसका करेक्ट हो जाएगा आंसर। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है? निम्नलिखित को सुमेलित करना है। देखिए एक कुछ दिए हैं, क्या दिया है? पहला, मानव मस्तिष्क का वजन, सबसे बड़ी हड्डी, हड्डियों की कुल संख्या, सबसे छोटी हड्डी। यहाँ 1350 ग्राम, स्टेप्स हड्डी, फीमर हड्डी, 206 हड्डी। तो इनको मिला लीजिए, काफ़ी आसान प्रश्न लग रहा है मेरे को, तो चलिए मिलाते हैं। मानव मस्तिष्क का वजन 1350 ग्राम हो जाएगा। सबसे बड़ी हड्डी फीमर जांघ की, सबसे छोटी हड्डी स्टेप्स कान की। हड्डियों की कुल संख्या मानव शरीर में 206। देखिए सारे के सारे मिल गए और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अलग अलग <clears throat> वैकल्पिक बना के ही पूछा जा सकता है। <clears throat> Sorry, चलिए आगे देखते हैं। खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? देखिए खाद्य पदार्थ जो पौधों में खाद्य पदार्थ के रूप में क्या संचित रहता है? देखिए इनमें से ये रहता है सुक्रोज, डी करेक्ट हो जाएगा। प्रोटीन नहीं होगा, ग्लूकोज नहीं होगा, ग्लूकोज तो हमारे अंदर होता है। मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र है, कहाँ है मनुष्य में बुद्धि एवं चतुराई का केंद्र? वो है सेरिब्रम। सेरिबेलम लगाकर गलत मत कर देना। और भूख, प्यास और शरीर के तापक्रम का कौन सा है? वो हाइपोथैलेमस है। प्रश्न नंबर बयालीस की तरफ बढ़ते हैं। रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रहती है। देखिए रक्त में ग्लूकोज की मात्रा जो नियंत्रित रहती है वो इंसुलिन के कारण नियंत्रित रहती है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिए। ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन बताइए क्या है? देखिए कार्बोहाइड्रेट नहीं है, वसा नहीं है, हार्मोन्स नहीं है, ऑक्सीजन एक एंजाइम है। याद रखना, प्रश्न पूछे ऑक्सीजन क्या है तो ऑक्सीजन मारना एक एंजाइम होता है। जैव प्रक्रम के अंतर्गत कौन आता है? कौन आता है जैव प्रक्रम के अंतर्गत? देखिए इसमें श्वसन भी आता है, पोषण भी आता है, उत्सर्जन भी आता है। ये सभी क्रियाएं जैव प्रक्रम के अंतर्गत आती हैं। नेक्स्ट प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। वायुमंडल में सामान्यतः सी ओ टू पाई जाती है कितने प्रतिशत? देखिए यहाँ अठहत्तर प्रतिशत तो नाइट्रोजन है, इक्कीस प्रतिशत क्या है? ऑक्सीजन है, zero point zero three percent यहाँ सी ओ टू या कार्बन डाइऑक्साइड है। याद रखना इनको, इम्पोर्टेंट है। मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है? तो ये सत्तर से अस्सी प्रतिशत जो है हमारे मानव शरीर में जल पाया जाता है, तो अस्सी परसेंट या ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सामान्य तापक्रम लगभग बताना है मनुष्य का। यहाँ देखिए फ़ारेनहाइट में पूछा है, सेंटीग्रेड भी है एक ऑप्शन में। देखिए 90 डिग्री सेंटीग्रेड तो होता नहीं है, 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ये भी गलत हो जाएगा। छियासठ फ़ारेनहाइट गलत है, अड़सठ फ़ारेनहाइट बिल्कुल गलत है। 98.6 फ़ारेनहाइट होता है मानव शरीर का सामान्य तापक्रम और सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड और इकतीस केल्विन होता है। अगर केल्विन में पूछा जाए तो इकतीस केल्विन याद रखना तीनों फॉर्म में। मनुष्य यदि भोजन में लोहा या आयरन प्राप्त करना चाहे तो किससे प्राप्त करेगा? देखिए दाल में प्रोटीन ले लेगा, पनीर में भी प्रोटीन है, दूध में थोड़ा आयरन है, लेकिन सर्वाधिक मात्रा पालक में है, पालक करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? देखिए मानव शरीर में जो सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है वो होता है इनमें से ऑक्सीजन, ए करेक्ट हो जाएगा। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है और ये रिपीट होता रहता है, इसको ध्यान दीजिए। नेक्स्ट प्रश्न और अंतिम प्रश्न है इस टेस्ट का, मोस्ट इम्पोर्टेंट टेस्ट रहा है ये। किस पोषक तत्व का सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है? वसा, विटामिन, प्रोटीन या कार्बोहाइड्रेट। देखिए इनमें से जो सर्वप्रथम मुंह में पाचन होता है जिस तत्व का नाम है कार्बोहाइड्रेट। तो 50 प्रश्न कंप्लीट हो गए हैं सामान्य अध्ययन के जीव विज्ञान से। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है इलाहाबाद हाईकोर्ट ARO या फिर आने वाली उत्तर प्रदेश लोअर पीसीएस के लिए। जब लोअर पीसीएस हो उसके लिए अलग से टेस्ट सीरीज़ कराऊंगा, लेकिन इनको भी, इन टेस्ट को भी सबको रिवाइज़ कर लेना। फिलहाल एआरओ के लिए पढ़िए, इलाहाबाद हाईकोर्ट सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए। कमेंट करके बताइए किसके कितने सही हुए। अगर कोई क्वेरी हो, कोई परेशानी हो तो नीचे कमेंट करके लिख देना। बाकी अपने फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दीजिए अपने सहपाठियों की अगर मदद करना चाहते हैं तो। घंटी के बटन को ज़रूर दबा देना। मेन है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिल सके। चलिए आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।